नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। डिस्क्लेमर आपके लिए, आगे बढ़ते हैं। देखो भाई, चौदह आठ सौ बीस पे निफ्टी लॉक है, खुल नहीं रही है। अब ब्रोकर्स को काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हो रही है। जो लोग ऑर्डर प्लेस करके खुला ऑर्डर छोड़कर बैठ गए हैं उनको कुछ ज़्यादा ही तकलीफ है। तो बिल्कुल भाई, हमारी भी ओपन पोजीशन है, जैसा कि हम आपसे पहले भी बता चुके हैं। तो तकलीफ सबकी बनती है। दिक्कत ये है हमारे साथ जो लोग एफ एंड ओ ट्रेडर्स हैं कि ज़ेरोधा या ढेर सारे ब्रोकर्स अभी ये प्लान लेकर आ गए हैं, प्लान ऑफ एक्शन उनका हाजिर है। मैं आपको समझा दूंगा। देखिए, कुछ लोग बोल रहे हैं कि अगर ब्रोकर्स मतलब बोल रहे हैं कि अगर जो है एनएससी जो है वो पौने तीन बजे तक, दो पैंतालीस तक एक्टिव नहीं होता है तो जितने भी नए ऑर्डर्स हैं एमआईएस यानी कि इंट्राडे ऑर्डर्स और कवर ऑर्डर्स, ये ब्लॉक कर दिए जाएंगे पूरे दिन के लिए, मतलब कि अगले पैंतालीस मिनट के लिए। और ये कोशिश करेंगे कि जितने भी ऑर्डर्स लगे हैं इक्विटी एमआईएस वाले, ठीक है, और कवर ऑर्डर पोजीशन या cover order, cover order bracket order जो भी लगा हुआ है, ये बीएसई पर सेटल करें, ठीक है। They will attempt to square off all equity MIS cover order position on BSE. इसका मतलब क्या है कि जो आपका ब्रोकर है वो आपकी पोजीशन कैंसिल कर देगा। अब अभी तक देखो, हम अपने पार्टनर से जुड़े और उनसे हमने से कनेक्ट होने की कोशिश की, कुछ लोगों से हमने बात की, तो हमको जहाँ तक अभी उम्मीद है कि जो आपको फिफ्टी प्लस नाइन रुपीज़ का चार्ज देना पड़ता है, हो सकता है आपका ब्रोकर ये कम कर दे या फिर आज के लिए माफ़ भी कर दे, ठीक है। देखते हैं ये क्या होता है। इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड से हो सकता है ये भरपाई की जाए या जहां से भी हो सकता है ये माफ़ी हो जाए। बाकी हम आपके पास कोई चारा नहीं है, आप भी ये पोजीशन कवर अप करने की कोशिश कर सकते हो। अब जो क्लियरिंग, अ, कॉरपोरेशंस होते हैं वो अलग तरीके से डील करेंगे, जो बीएसई का है वो अलग तरीके से डील करेगा, उस पर लोड बढ़ चुका है। तो इसीलिए ज़ेरोधा या हमारे UPSTOX पार्टनर बोल रहे हैं कि हम अपने जो पोजीशंस हैं अपने क्लाइंट की उनको कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर जो बात लिखी गई है इसको थोड़ा सा समझिए। ये बात इसलिए लिखी गई है क्योंकि जो एफ एंड ओ ट्रेडिंग होती है वो एनएससी पर ही होती है और एनएससी का जब एक्सचेंज ही बंद है तो वो पोजीशन कवर की ही नहीं जा सकती। इसका मतलब क्या है? इसका सिंपल सा मतलब है कि आपकी ये पोजीशन ओपन रहेगी कल के लिए, अगर कुछ होता नहीं है, अगर एक्सचेंज नहीं ओपन होता है तो। तो बस यही एक छोटा सा अपडेट था, हमने सोचा आपको बता देते हैं, समझा देते हैं। ध्यान रखिएगा, एक्सचेंज यूज किया जाएगा बीएसई, तो आप भी इसका उपयोग कर सकते हो। अगर आपका ब्रोकर करेगा ये चार्ज कम हो सकता है, या फिर मुझे नहीं लगता कि अब भाई जिसको प्रॉफिट कमाने का मौका मिला है किसी की गलती पे वो तो कमाएगा। अब देखते हैं कैसे चीज़ें बनती हैं। एक और चीज़ आपको बता दूं, जो भी ऑर्डर्स लगे थे वो ऑटोमेटिकली कैंसिल कर दिए जाएंगे, चाहे आप करेंसी में ट्रेड करते हो चाहे इक्विटी में, राइट। तो आ, जैसा कि दो पैंतालीस हो चुका है, अभी तक एनएससी जो है वो अपडेट नहीं हुआ है, तो ज़ेरोधा ऑटोमेटिकली चीज़ों को सेटल करने की कोशिश करेगा, क्योंकि एक ही एक्सचेंज पे जाकर लोड बढ़ेगा तो ज़ेरोधा ये काम जो तीन पंद्रह पे करता था वही आज दो पैंतालीस से करना चालू कर देगा। और बहुत ज़रूरी भी है क्योंकि अगर ट्रेड्स फंस जाते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो जाती हैं। देखिए हमने रिलोड भी किया, अभी तक, आ, निफ्टी का जो टिक है वो चालू नहीं हुआ है। तो भाई साहब शॉर्ट सर्किट लगा हुआ है, बिजली ख़राब हो गई है, नेट नहीं चल रहा है, ये सब हम आपकी गलतियां होती तो हम सबको लॉस हो जाता तो झेलना पड़ता। अब एक्सचेंज का हुआ है, देखते हैं क्या होता है। I hope आपको बातें समझ में आई होंगी। अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आई है तो ज़रा सा पूछिएगा। बाकी आपके पास आखिरी कुछ मिनट बचे हुए हैं, समझदारी से डिसीजन लीजिएगा। मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए नमस्कार।